हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोग Monthly current affair का एक सीरीज चलाते हैं, स्पीडी पब्लिकेशन के द्वारा जो बुक जारी की जाती है हर महीने। तो यह जो बुक है वो नवंबर 2022 से लेकर 1 अक्टूबर 2023 तक अपडेटेड बुक है और इससे हम लोग September 2023 के जितने सारे important current affairs one liners के फॉर्म में जो दिए गए हैं वो सारे current affairs को एक एक कर कर देखेंगे। इसका अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं Ab Padhega India, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। यह बुक जो है वो स्पीडी की बुक है और 1 अक्टूबर 2023 तक अपडेटेड बुक है, जिससे कि हम लोग September के जितने भी Important current affairs हैं वो सारे current affairs को एक एक कर कर देखेंगे। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला current affair है वो यह कह रहा है कि 1 September 2023 को आधार से जुड़ा जन पंजीकरण शुरू करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य कौन बना है? तो आधार से जुड़ा जन पंजीकरण शुरू करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य जो है वो कौन बना है? वो बना है नागालैंड। आधार से इंपॉर्टेंट एक चीज है वो एग्जाम में पूछा जाता है। अभी रिसेंटली एसएससी के एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया था कि UIDAI में डी का मतलब क्या होता है, मतलब UIDAI का AI का फुल फॉर्म आप लोग को पता होना चाहिए। तो इसका फुल फॉर्म जो होता है वो होता है the unique identification authority of India. क्या होता है? The unique identification authority of India. किस अफ्रीकी देश में तख्ता पलट किया गया है? तो किस अफ्रीकी देश में तख्ता पलट किया गया है? वो देश का नाम है गैबॉन। ये एक्चुअली पश्चिम मध्य अफ्रीका में एक देश है जिसकी राजधानी है लिब्रेविले। कहाँ राजधानी है? लिब्रेविले। केंद्र सरकार की one nation one election committee का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो केंद्र सरकार की एक योजना है one nation one election. One nation one election का मतलब है कि पूरे देश में एक साथ चुनाव करवाया जाएगा, जिसमें कि लोकसभा और राज्यों की विधानसभा भी जो होगी वो शामिल होगी। और उसी एक कमेटी के लिए एक कमेटी बनाया गया है one nation one election committee, और जिसका अध्यक्ष जो है वो बनाया गया है जो हमारे पूर्व राष्ट्रपति थे जिनका नाम था रामनाथ कोविंद। यह जो one nation one election committee है, यह ध्यान रखिएगा, यह 8 सदस्यीय कमेटी है जिसमें कि रामनाथ कोविंद जो हो गए वो अध्यक्ष हो गए। इनके साथ ही साथ जो हमारे गृह मंत्री हैं अमित शाह जी, लोकसभा में कांग्रेस के नेता जो हैं अधीर रंजन चौधरी, राज्यसभा में जो विपक्ष के पूर्व नेता थे गुलाम नबी आजाद, वित्त आयोग के जो अध्यक्ष थे एन के सिंह, ये सब सदस्य को जो है वो शामिल किया गया है। इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो इंटरनेशनल एमी अवार्ड जो है वो एक्चुअली है क्या? यह एक अमेरिकी पुरस्कार है जो कि टेलीविजन उद्योग में उत्कृष्टता को मान्यता देता है। और इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला जो बनी है वो कौन बनी है? वो बनी है एकता कपूर।
रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष हैं जिनका नाम है जया वर्मा सिन्हा। किस अमेरिकी राज्य ने अक्टूबर को हिंदू विरासत माह घोषित किया है? तो किस अमेरिकी राज्य ने अक्टूबर को हिंदी, हिंदू विरासत माह घोषित किया है? जॉर्जिया ने। जॉर्जिया एक्चुअली पूर्वी यूरोप में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी है तिब्लिसी। आगे है कि इसरो ने अपने पहले सूर्य मिशन आदित्य एल वन को कहाँ से लॉन्च किया है? तो इसरो जो है वो अपना पहला आदित्य सूर्य मिशन जो है आदित्य एल वन उसको लॉन्च किया है श्रीहरिकोटा से। इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना जो हुई थी वो हुए था 1969 में, और इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ स्थित है? बेंगलोर में स्थित है। आगे है कि ब्रिक्स इनोवेशन फोरम से किसे वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड मिला है? वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड जो है वो एक्चुअली सतत विकास लक्ष्य में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है, जो समावेशी और न्याय संगत गुणवत्ता शिक्षा जो है वो सुनिश्चित करता है। और यह दिया किनको गया है? ये दिया गया शांता थोटम को। और ये हैं कौन? ये तेलंगाना की मुख्य नवाचार अधिकारी हैं जिनको कि यह अवार्ड जो है वो दिया गया है। फिर आ गया है FIDE ranking. F I D FIDE ranking का मतलब होता है इंटरनेशनल चेस फेडरेशन रैंकिंग में भारत के शीर्ष शतरंज खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है डी गुकेश। आगे है गाय जात्रा उत्सव। गाय जात्रा का मतलब होता है गायों का एक फेस्टिवल होता है, वो कहाँ मनाया गया है? तो गायों का ये जो फेस्टिवल है गाय जात्रा उत्सव, वो नेपाल में मनाया जाता है। ज्यूरिख डायमंड लीग चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? तो नीरज चोपड़ा कौन है? ये हमारे भारत से बिलोंग करते हैं और ये कौन है? एक जैवलिन थ्रोअर है, भाला फेंक खिलाड़ी हैं। और ये ज्यूरिख डायमंड लीग चैंपियनशिप 2023 में रजत पदक जो है वो अपने नाम किए हैं। फिर है सीसीआई ने, सीसीआई का मतलब होता है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, मतलब भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, जिसकी स्थापना जो हुई थी वो 2003 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में स्थित है। तो यहाँ आपसे कह रहा है कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने विस्तारा के किस एयरलाइंस में विलय की मंजूरी दे दी है? तो विस्तारा एयरलाइंस जो है वो अब एयर इंडिया में विलय हो जाएगा इसका। फिर है कि किसे मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का ताज जो है वो पहनाया गया है? तो मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का ताज जो है वो माधुरी पटेल, जो कि नागपुर महाराष्ट्र से बिलोंग करती हैं, उनको पहनाया गया है। आगे है कि पुरातत्वविदों ने किस देश में 3000 साल पुरानी पुजारियों का कब्र का पता लगाया है? तो किस देश में लगाया है? पेरू देश में लगाया है। पेरू की अगर बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा, पेरू जो है वो दक्षिणी अफ्रीका, सॉरी अफ्रीका नहीं, अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में स्थित एक देश है, जिसकी राजधानी कहाँ है? वो पेरू की राजधानी है लीमा।
आगे है कि 2022 में स्मार्ट सिटी मिशन प्रदर्शन में कौन जो है वो शीर्ष पर रहा है? तो स्मार्ट सिटी मिशन प्रदर्शन में कौन शीर्ष पर रहा है? मध्य प्रदेश जो है वो शीर्ष पर रहा है। आगे है कि चर्चित ऑपरेशन मुस्कान जो है वो किस शहर में लागू किया गया है? ऑपरेशन मुस्कान एक्चुअली है क्या वो समझिए। ऑपरेशन मुस्कान एक गृह मंत्रालय की एक परियोजना है जिसका उद्देश्य जो है वो लापता बच्चों को ढूंढने, उनको बचाना और फिर उनका पुनर्वास करना से संबंधित है। और ये ऑपरेशन मुस्कान जो है वो किस शहर में ला, लागू किया गया है? मुंबई शहर में लागू किया गया है। नेक्स्ट है कि डुरंड कप 2023 किस टीम ने जीता है? तो डुरंड कप जो 2023 है वो मोहन बगान सुपर जॉइंट के द्वारा जीता गया है। और किसको हराकर जीता गया है? ईस्ट बंगाल को हराकर जीता है। आप लोग को बताना है, एक इजी सा क्वेश्चन है कि डुरंड कप जो है वो किस खेल से संबंधित है। आप लोग को कमेंट करके क्या बताना है, मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर रहा हूं कि डुरंड कप जो है वो किस खेल से संबंधित है, जो कि जिसका 2023 का जो संस्करण था वो मोहन बगान सुपर जॉइंट के द्वारा ईस्ट बंगाल को हराकर जीता गया है। कौन सा देश जो है वो अपने संविधान में देश के मूल निवासियों को मान्यता देने के लिए जनमत संग्रह कराने जा रहा है? तो यह कौन सा देश कराने जा रहा है? ऑस्ट्रेलिया जो है वो मूल निवासियों को मान्यता देने के लिए जनमत संग्रह जो है वो कराने जा रहा है। लगातार दसवीं बार इटालियन ग्रैंड प्रिक्स जीता है, तो लगातार दसवीं बार इटालियन ग्रैंड प्रिक्स जो है वो मैक्स वर्स्टेपन के द्वारा जीता गया है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने दिव्यांग बच्चों को सशक्त बनाने के लिए सबल योजना शुरू किया है? सबल योजना किससे संबंधित है? दिव्यांग बच्चों को सशक्त बनाने से संबंधित है। और किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया है? हिमाचल प्रदेश राज्य के द्वारा शुरू किया गया है। हिमाचल प्रदेश की एक और योजना है जो भी आपको ध्यान रखना है, नारी को नमन योजना। नारी को नमन योजना का संबंध भी जो है वो हिमाचल प्रदेश से ही है। आगे है कि नेशनल डायबिटोलॉजिस्ट, डायबिटोलॉजिस्ट का मतलब होता है मधुमेह से जो संबंधित होते हैं। डायबिटोलॉजिस्ट ऑफ द ईयर पुरस्कार किसने जीता है? मतलब राष्ट्रीय मधुमेह विशेषज्ञ पुरस्कार जो है वो किसके द्वारा जीता गया है? डॉक्टर नवीन अग्रवाल के द्वारा जीता गया है। और यह जो राष्ट्रीय मधुमेह विशेषज्ञ पुरस्कार है वो ईटी हेल्थ केयर अवार्ड्स के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। Doctor BG Patel memorial award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो doctor BG Patel memorial award 2023 से सम्मानित किया गया है सत्यजीत मजुमदार को। और क्यों दिया गया है? उद्यमिता को बढ़ावा देने और मजबूत करने में उनके योगदान के लिए उनको यह अवार्ड जो है वो दिया गया है। नेक्स्ट है कि तैतालीसवां आसियान, आसियान का मतलब होता है association of South East Asian nation, जिसका हेडक्वार्टर जो है वो जाकर्ता इंडोनेशिया में स्थित है। तो वही आपसे पूछ रहा है कि तैतालीसवां एशियान शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो यह उसके हेडक्वार्टर यानी जाकर्ता इंडोनेशिया में ही उसका आयोजन जो है वो किया गया है।
नेक्स्ट है कि नटिया बुचथम किस देश की 100 विकेट लेने वाली पहली एसोसिएट खिलाड़ी बन गई हैं? तो नटिया बुचथम किस देश से संबंधित है? यह जो है वो थाईलैंड की खिलाड़ी हैं, तो इनका संबंध जो है वो थाईलैंड क्रिकेट से है। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना शुरू किया है? तो मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना जो है वो उड़ीसा राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पटनायक। और उड़ीसा से एक योजना याद रखिएगा, आशीर्वाद योजना, यह भी उड़ीसा सरकार के द्वारा चलाया गया है। और एक योजना याद रखिएगा, घर पर पोषण योजना, घर पर पोषण योजना भी जो है वो उड़ीसा सरकार की ही योजना है। आगे है कि आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 को कौन प्रायोजित करेगा? प्रायोजित कौन करेगा मतलब स्पॉन्सर्ड कौन करेगा? तो वो करेगा महिंद्रा। आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023, यह अपार खुशी की बात है कि यह जो है वो तेरहवां संस्करण है और इसका आयोजन जो है वो हमारे प्यारे देश भारत में ही हो रहा है। तेरहवां आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप का आयोजन भारत में हो रहा है, लेकिन आपसे एग्जाम में क्या-क्या पूछ सकता है वो याद रखिएगा। चौदहवां पूछ सकता है, चौदहवां विश्व कप क्रिकेट जो है वो 2027 में होगा और दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया जो है वो इसका संयुक्त रूप से आयोजन करेगा। और पंद्रहवां अगर पूछा जाए तो पंद्रहवां विश्व कप क्रिकेट जो है वो 2031 में होगा और इसका आयोजन जो है वो फिर से भारत और बांग्लादेश के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा कहाँ स्थापित की गई है? तो विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा जो है वो कहाँ स्थापित किया गया है? दिल्ली में स्थापित किया गया है। देश की पहली सोलर सिटी का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो देश का पहला सोलर सिटी जो है वो क्या उन है? सांची है। और सांची कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। फिर है कि 6 दिसंबर 2023 को किस एम्स ने, एम्स का मतलब होता है All India Institute of Medical Science, ने दवाओं, टीकों, सांप रोधी जहर को आपूर्ति जो है वो ड्रोन से करने का फैसला किया है। तो यह किस एम्स करेगा? एम्स पटना के द्वारा यह चीज जो है वो किया जाएगा। आगे है कि हांगझो एशियाई खेलों में भारतीय दल का ऑफिशियल स्पॉन्सर कौन बना है? तो हांगझो एशियाई खेल में भारतीय दल का जो ऑफिशियल स्पॉन्सर बना है वो बना है अमूल। किस राज्य की रायगढ़ा शॉल को जीआई टैग मिला है? तो रायगढ़ा शॉल किस राज्य का है? उड़ीसा का है, जिसको कि जीआई टैग मिला है। उड़ीसा से दो जीआई टैग याद रखिएगा, एक है रायगढ़ा शॉल और एक है कोरापुट, क्या नाम है? कोरापुट काला जीरा चावल। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, कोरापुट काला जीरा चावल जो है वो भी उड़ीसा का ही है, जिसको कि जीआई टैग जो है वो दिया गया है।
आगे है कि किसे ब्रिटेन के टॉप नॉन फिक्शन पुरस्कारों की लॉन्ग लिस्ट में शामिल किया गया है? तो यह किसको शामिल किया गया है? डॉक्टर सिद्धार्थ मुखर्जी को जो है वो शामिल किया गया है। फिर है कि किसने leading fintech personality of the year पुरस्कार जीता है? तो leading fintech personality of the year जो है वो अदीब अहमद के द्वारा जीता गया है। यह इसलिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन क्योंकि अदीब अहमद जो है वो केरल राज्य से भारतीय मूल के संयुक्त अरब अमीरात स्थित अरबपति व्यवसायी हैं और लुलु इंटरनेशनल एक्सचेंज के ये संस्थापक हैं। मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 कौन बनी है? तो मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 जो बनी है उनका नाम है प्रवीणा अंजना। किस शहर की पुलिस ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए सवेरा योजना शुरू किया है? सवेरा योजना पहले तो है क्या, वरिष्ठ नागरिकों के द्वारा शुरू किया गया है और इसका उद्देश्य जो है वो प्रयागराज क्षेत्र के जो सात जिले हैं उनमें रहने वाले वरिष्ठ नागरिकों को स्वास्थ्य और अन्य आपात स्थितियों के दौरान आवश्यक सेवाएं जो है वो प्रदान करना है। और यह शुरू किसके द्वारा किया गया है? प्रयागराज के द्वारा, प्रयागराज शहर की पुलिस के द्वारा शुरू किया गया है। दुनिया के किस शहर ने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है? तो दुनिया की कौन सी शहर है जो खुद को दिवालिया घोषित किया है? बर्मिंघम। बर्मिंघम कहाँ में स्थित है? इंग्लैंड का एक शहर है जो कि खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है। आईएनएस सुमेधा, आईएनएस सुमेधा ने कहाँ अभ्यास ब्राइट स्टार 2023 में भाग लिया है? तो ब्राइट स्टार 2023 कहाँ हुआ है? मिस्र में हुआ है, तो यह जो है वो वहाँ भाग लिया है। दो एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 में भारतीय टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 में भारतीय टीम जो है वो कांस्य पदक अपने नाम किया है। One sun one world one grid, one sun one world one grid सम्मेलन जो है वो कहाँ आयोजित हुआ है? तो यह सम्मेलन का आयोजन जो है वो कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में किया गया है। केंद्र ने मेडिकल शिक्षा में सरकारी स्कूल के छात्रों के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की मंजूरी दी है? तो केंद्र जो है वो मेडिकल शिक्षा में सरकारी स्कूल के छात्रों को 10 प्रतिशत जो है वो आरक्षित कर दिया है। किस देश ने शोध कर, किस देश के शोधकर्ताओं ने स्टेम कोशिकाओं से कृत्रिम भ्रूण बनाया है? तो यह किस देश के शोधकर्ताओं के द्वारा बनाया गया है? इजराइल के शोधकर्ताओं के द्वारा बनाया गया है। प्रधानमंत्री मोदी को सुरक्षा देने वाले किस एसपीजी, एसपीजी का मतलब होता है स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप, अधिकारी का निधन हो गया है। तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है अरुण कुमार सिन्हा। फिर है कि किस राज्य के स्लेम सागो, स्लेम सागो को जीआई टैग मिला है? तो स्लेम सागो कहाँ का है? तमिलनाडु का है। तमिलनाडु के और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जिनको जीआई टैग मिला है, जैसे कि एक तो ये हो गया स्लेम सागो, इसके आगे है मैटी केला, जदेरी नामकट्टी, चेदी बूटा साड़ी, आथूर पान का पत्ता, माना मुद्रई मृदभांड, कंबम अंगूर, ये सब तमिलनाडु का प्रोडक्ट है जिसको कि जीआई टैग दिया गया है।
किसे लक्ष्मी कुमारी चुड़ावत बाल साहित्य पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो यह किसको दिया गया है? अद्वैत जिंद को दिया गया है। स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप जो है वो चेन्नई में आयोजित किया जाएगा। किस बैंक ने नेशन फर्स्ट ट्रांजिट कार्ड जारी किया है? तो यह जो है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा नेशन फर्स्ट ट्रांजिट कार्ड जो है वो जारी किया गया है। चर्चा में रही उमियाल झील किस राज्य में स्थित है? तो उमियाल झील जो है वो किस राज्य में स्थित है? यह मेघालय राज्य में स्थित है। किस राज्य ने 15 अप्रैल को पोइला बैसाख मनाने का निर्णय लिया है? तो पोइला बैसाख किस राज्य में मनाया जाएगा? पश्चिम बंगाल में मनाया जाएगा। और कब मनाया जाएगा? 15 अप्रैल को मनाया जाएगा। किस राज्य की कैबिनेट ने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए पेंशन और ओबीसी दर्जे की मंजूरी दी है? तो ट्रांसजेंडर समुदाय को पेंशन दिया जाएगा और ओबीसी का दर्जा दिया जाएगा। यह किस राज्य में होगा? झारखंड राज्य में होगा। भारत और किस देश ने द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास वरुण का 21वां संस्करण का दूसरा चरण आयोजित किया है? तो वरुण किसके किसके बीच होता है? भारत और फ्रांस के बीच वरुण का आयोजन किया जाता है। भारत और फ्रांस से एक और याद रखिएगा, फ्रिंजेक्स। फ्रिंजेक्स का भी आयोजन जो है वो भारत और फ्रांस के ही बीच होता है। किस देश ने अपने सभी नागरिकों के लिए स्वयं संप्रभु राष्ट्रीय डिजिटल आईडी की शुरुआत की है? तो यह जो है वो भूटान के द्वारा शुरू किया गया है। किस देश ने अपनी पहली न्यूक्लियर अटैक सबमरीन लॉन्च किया है? तो न्यूक्लियर अटैक सबमरीन जो है वो उत्तर कोरिया के द्वारा लॉन्च किया गया है। किस राज्य के राज्यपाल ने सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों के लिए मशाल का शुभारंभ किया है? तो किस राज्य के राज्यपाल के द्वारा किया गया है? गोवा राज्य के राज्यपाल के द्वारा। गोवा के राज्यपाल का क्या नाम है? पी एस श्रीधरन पिल्लई यहाँ के राज्यपाल का नाम है और यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है प्रमोद सावंत। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में इंदौर जो है वो शीर्ष पर रहा है, दूसरे नंबर पे आगरा और तीसरे नंबर पे थाने रहा है। बच्चों को एआई सिखाने यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिखाने में मदद के लिए सरकार ने किसके साथ समझौता किया है? तो सरकार जो है वो एडोब के साथ समझौता किया है। एडोब एक कंपनी है, जैसे आप लोग जब पीडीएफ कोई खोलते होंगे तो एडोब रीडर दिखता होगा आपको। फिर है कि किस देश ने विश्व के सर्वश्रेष्ठ देश का खिताब जीता है? विश्व के सर्वश्रेष्ठ देश का खिताब जो है वो किसके द्वारा जीता गया है? स्विट्जरलैंड के द्वारा जीता गया है। फिर है कि किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री को भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तार किया गया है? आप लोग न्यूज में सुने होंगे एक नाम एन चंद्राबाबू नायडू, जो कि आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे, उनको कौशल विकास घोटाले में गिरफ्तार किया गया है। तो आंध्र प्रदेश के पूर्व मंत्री को किया गया है। और अभी अगर बात करते हैं तो अभी आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम है जगमोहन रेड्डी और यहाँ के गवर्नर का नाम है एस अब्दुल नजीर। किस देश ने आधिकारिक रूप से 3 सितंबर को सनातन धर्म दिवस घोषित किया है? तो किस देश ने 3 सितंबर को सनातन धर्म दिवस घोषित किया है? अमेरिका के द्वारा घोषित किया गया है। किस देश की सुप्रीम कोर्ट ने गर्भपात को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया है? तो गर्भपात को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया है मैक्सिको देश की सुप्रीम कोर्ट ने। मैक्सिको एक्चुअली उत्तर अमेरिका में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी है मैक्सिको सिटी। भारत के पहले भूमिगत ट्रांसफार्मर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो भारत के पहले भूमिगत ट्रांसफार्मर का उद्घाटन है बेंगलुरु में किया गया है। किस राज्य की कैबिनेट ने A F S P A, A F S P A का मतलब होता है armed force special powers act. क्या होता है? Armed force special powers act हटाने के लिए सिफारिश किया है। तो किस राज्य की कैबिनेट ने किया है? असम राज्य की कैबिनेट के द्वारा किया गया है। किस देश ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन शुरू करने की बात की है? तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन शुरू करने की घोषणा जो है वो किसके द्वारा किया गया है? <coughs> सॉरी, भारत के द्वारा किया गया है। यूएस ओपन पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो यूएस ओपन की अगर बात करते हैं तो इसमें पुरुष एकल का खिताब जो है वो नोवाक जोकोविच के द्वारा जीता गया है। और अगर आपसे पूछ दे कि महिला एकल किसके द्वारा जीता गया है तो महिला एकल जो है वो कोको गॉफ, एक अमेरिका की प्लेयर हैं, उनके द्वारा जीता गया है। आगे है कि किसे डॉक्टर ए एम गोखले पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर ए एम गोखले पुरस्कार से सम्मानित किया गया है किसको? संजय मिश्रा को। कहाँ में बंगस वैली फेस्टिवल आयोजित किया गया है? तो बंगस वैली फेस्टिवल जो है इसका आयोजन जो है वो कहाँ किया गया है? जम्मू कश्मीर में किया गया है। Indonesia badminton masters, Indonesia badminton masters का खिताब किसने जीता है? तो वो किरण जॉर्ज के द्वारा जीता गया है। दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई अड्डा, तो दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई अड्डा कहाँ बनेगा? तो यह बनेगा लद्दाख में। किस रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट मिला है? तो ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट जो है वो किसको दिया गया है? हाल ही में विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को दिया गया है। वनडे में सबसे तेज तेरह हजार रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो वो बन गए हैं विराट कोहली। किसने बास्केटबॉल विश्व कप 2023 जीता है? तो बास्केटबॉल विश्व कप 2023 जो है वो जर्मनी जीता है। और किसको हराकर जीता है? सर्बिया को हराकर जीता है।
एस ए डबल एफ का मतलब क्या होता है? South Asian football federation under 16 football champion कौन बना है? तो South Asian football federation under 16 football champion बना है भारत। सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामलों में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले में जो शीर्ष पर वो राज्य है वो राज्य है केरल। चौथी जी ट्वेंटी सतत वित्त कार्य समूह की बैठक कहाँ हुई है? तो चौथी जी ट्वेंटी सतत वित्त कार्य समूह की बैठक जो है वो वाराणसी में हुआ है। सबसे तेज 150 ओडीआई विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर हैं। तो सबसे तेज 150 ओडीआई विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर बन गए हैं कुलदीप यादव। किस नगर निगम ने कैश फॉर बेस्ट योजना शुरू किया है? तो कैश फॉर बेस्ट योजना जो है वो पटना नगर निगम के द्वारा शुरू किया गया है। तूफान डेनियल, एक तूफान आया था डेनियल ने किस देश के डरना शहर का 20% हिस्सा जो है वो तबाह कर दिया है? तो यह डरना शहर किस देश में है? लीबिया देश में है। तो लीबिया इसका आंसर हो जाएगा। हाँ, तो क्या इसका आंसर हो जाएगा? लीबिया इसका आंसर हो जाएगा। लीबिया एक्चुअली उत्तरी अफ्रीका में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी है ट्राइपोली। कहाँ राजधानी है लीबिया की? ट्राइपोली। आगे है कि कहाँ के शोधकर्ताओं ने कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने के लिए दृष्टिकोण विकसित किया है? तो कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने के लिए दृष्टिकोण जो है वो आईआईएससी बेंगलुरु के द्वारा विकसित किया गया है। किस देश की वायुसेना को एयरबस से पहला सी टू नाइन फाइव परिवहन विमान मिला है? तो एयरबस से पहला सी टू नाइन्टी फाइव परिवहन विमान, विमान मिला है किसको? भारत को। पांचवी बार राष्ट्रीय व्हीलचेयर रग्बी चैंपियनशिप किसने जीता है? तो राष्ट्रीय व्हीलचेयर रग्बी चैंपियनशिप पांचवी बार महाराष्ट्र के द्वारा जीता गया है। I T I A, I T I A का मतलब होता है इंटरनेशनल टेनिस इंटीग्रिटी एजेंसी। तो इंटरनेशनल टेनिस इंटीग्रिटी एजेंसी ने सिमोना हालेप पर डोपिंग के आरोप में कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया है? तो कितने साल का लगाया है? चार साल का लगाया है। इस बार नौसेना दिवस किस किले में मनाया जाएगा? तो इस बार नौसेना दिवस जो है वो सिंधु दुर्ग किला में मनाया जाएगा। चीन ने डाओ जिंग को किस देश में अपना नया राजदूत नियुक्त किया है? तो चीन के जो डाओ जिंग हैं वो अफगानिस्तान में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किए गए हैं। किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने फार्मास्यूटिकल और खाद्य उत्पाद विकसित किया है? तो फार्मास्यूटिकल और खाद्य उत्पाद जो है वो आईआईटी गुवाहाटी के शोधकर्ताओं के द्वारा विकसित किया गया है। किस राज्य सरकार ने गिग श्रमिकों के लिए चार लाख रुपए का बीमा कवर शुरू किया है? तो गिग श्रमिकों के लिए चार लाख बीमा कवर शुरू किया है कर्नाटक राज्य सरकार ने।
किस राज्य के मुख्यमंत्री ने गृह आधार योजना शुरू किया है? तो गृह आधार योजना जो है वो गोवा राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है और यह गृह आधार योजना जो है वो गृहिणियों को वित्तीय सहायता प्रदान करने और उन्हें आत्मनिर्भर बनाने और उनके जीवन की समग्र गुणवत्ता को बढ़ाने के उद्देश्य से शुरू किया गया है। किस राज्य के परिवहन विभाग ने नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड पेश करने का निर्णय लिया है? तो नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड पेश करेगा हरियाणा राज्य का परिवहन विभाग। दिव्य कला मेला, दिव्य कला मेला जो है वो कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो दिव्य कला मेला का आयोजन जो है होता है वो कहाँ किया जाएगा? वाराणसी में किया जाएगा। O I M L, O I M L का मतलब होता है international organisation of legal metrology. प्रमाण पत्र जारी करने वाला तेरहवां देश कौन सा बन गया है? तो वो बना है भारत। भारत किस देश का सबसे बड़ा निर्यात भागीदार बन गया है? तो भारत जो है वो बांग्लादेश का सबसे बड़ा निर्यात भागीदार बन गया है। मिस यूनिवर्स पाकिस्तान 2023 कौन बनी है? तो वो बनी है एरिका रॉबिन। उनका नाम क्या है? Erica Robin. भारतीय फुटबॉल टीम की आधिकारिक एयरलाइन कौन सी बन गई है? तो भारतीय फुटबॉल टीम की आधिकारिक एयरलाइन बन गई है इंडिगो एयरलाइंस। किस देश ने आधिकारिक तौर पर रूस के वैगनर ग्रुप को आतंकवादी संगठन घोषित किया है? तो रूस के वैगनर ग्रुप को आतंकवादी संगठन जो है वो आधिकारिक तौर पर ब्रिटेन के द्वारा घोषित किया गया है। आदि शंकराचार्य की 108 फीट ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ वननेस का अनावरण जो है वो कहाँ किया गया है? तो यह कहाँ किया गया है? मध्य प्रदेश में किया गया है। जमीनी स्तर पर क्रिप्टो अपनाने में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो जमीनी स्तर पर क्रिप्टो अपनाने में भारत जो है वो शीर्ष पर रहा है। किस राज्य की विधानसभा ने ओबीसी के लिए 27% स्थानीय निकाय सीटों आरक्षित करने वाला विधेयक जो है वो पेश किया है? तो यह किया है गुजरात राज्य की विधानसभा ने। टाइम पत्रिका की द वर्ल्ड्स बेस्ट कंपनीज 2023 की लिस्ट में कौन सी कंपनी शामिल हुई है? तो द वर्ल्ड्स बेस्ट कंपनी 2023 की लिस्ट में जो कंपनी शामिल हुई है वो कंपनी है इन्फोसिस। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा यशोभूमि, यशोभूमि को देश की जनता को समर्पित किया है? तो यशोभूमि जो है वो कहाँ? द्वारिका, दिल्ली में। आगे है 17 September 2023 को कितने कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी अमृत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो चौरासी संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आगे है कि किस देश ने 12 Sukhoi S U thirty M K I खरीदने का फैसला किया है? तो यह किया है किस देश ने? भारत ने।
किस एयरलाइंस ने 16 हवाई अड्डों पर प्रोजेक्ट अभिनंदन शुरू किया है? तो 16 हवाई अड्डों पर प्रोजेक्ट अभिनंदन जो है वो एयर इंडिया के द्वारा शुरू किया गया है। आठवीं बार एशिया कप खिताब किसने जीता है? तो आठवीं बार एशिया कप खिताब जो है वो भारत जीता है और किसको हराकर जीता है? तो यह जो है वो श्रीलंका को हराकर अपने नाम किया है। कौन सी राज्य सरकार जो है वो नमो ग्यारह सूत्रीय कार्यक्रम लागू करेगी? तो नमो ग्यारह सूत्रीय कार्यक्रम जो है वो महाराष्ट्र सरकार के द्वारा लागू किया जाएगा। सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता है? तो सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स 2023 जो है वो कार्लेस सेंज के द्वारा जीता गया है। कहाँ स्थित शांति निकेतन को यूनेस्को ने भारत के इकतालीसवें विश्व धरोहर के रूप में मान्यता दिया है? तो ये इकतालीसवां विश्व धरोहर कौन बना है? बना है शांति निकेतन। और यह स्थित कहाँ है? वीरभूमि पश्चिम बंगाल में यह जो है वो स्थित है। एक याद रखिएगा, बयालीसवां विश्व धरोहर भी बन गया है, वो बना है होल सोल मंदिर जो कि कर्नाटक में स्थित है। किसे फ्रांस का Chevalier de l'Ordre des Arts et des Lettres पुरस्कार मिला है? तो यह मिला है राहुल मिश्रा को। इलावेनिल वलारिवन ने महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो उन्होंने स्वर्ण पदक जो है वो अपने नाम किया है। पैरा कमांडो बनने वाली पहली महिला आर्मी सर्जन कौन बनी है? तो उनका नाम है पायल छाबड़ा। ज्योतिरादित्य राय सिंधिया ने कहाँ उड़ान भवन का उद्घाटन किया है? तो उड़ान भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? दिल्ली में किया गया है। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किसके द्वारा किया गया है? तो यह किया गया है अपूर्व चंद्रा के द्वारा। कहाँ स्थित होयसाला मंदिर को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है? तो यह जो है कहाँ स्थित है? बेलूर कर्नाटक में स्थित है। ट्रांसजेंडरों के लिए समर्पित भारत की पहली ओपीडी कहाँ खोली गई है? तो ट्रांसजेंडरों के लिए समर्पित भारत की पहली ओपीडी जो है वो दिल्ली में खोला गया है। अमेरिका और किस देश ने पांच कैदियों की अदला बदला की है? तो अमेरिका और ईरान के द्वारा पांच कैदियों की अदला बदली जो है वो किया गया है। पुराना जो संसद भवन है वो अब क्या कहलाएगा? तो पुराना संसद भवन जो है वो अब संविधान सदन के नाम से जाना जाएगा। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना शुरू की है? तो मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना जो है वो मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा शुरू किया गया है। आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में कौन शीर्ष पर है? तो आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में सबसे शीर्ष गेंदबाज जो बने हैं वो बने हैं युजवेंद्र चहल। वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन का चौदहवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन का चौदहवां संस्करण जो है वो दिल्ली में शुरू हुआ है। किस राज्य सरकार ने 29 जून को व्यापारी कल्याण दिवस घोषित किया है? तो 29 जून को व्यापारी कल्याण दिवस जो है वो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है।
नुआखाई जुहार त्यौहार, नुआखाई जुहार त्यौहार कहाँ मनाया गया है? तो यह मनाया गया है उड़ीसा में। दक्षिण चीन सागर में किस देश ने आसियान संयुक्त सैन्य अभ्यास शुरू किया है? तो यह दक्षिण चीन सागर में आसियान संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है वो इंडोनेशिया ने शुरू किया है। किस कंपनी ने आगामी आईसीसी विश्व कप 2023 के लिए टीम इंडिया की जर्सी लॉन्च की है? तो यह किस कंपनी ने किया है? एडिडास ने किया है। वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण जो है वो मुंबई में शुरू हुआ है। प्रमीला मलिक किस राज्य विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष नामांकित हुई हैं? तो प्रमीला मलिक जो हैं वो उड़ीसा की हैं और उड़ीसा राज्य विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष जो है वो नामांकित हुई हैं। किस राज्य सरकार ने राज्य के कुलपतियों की नियुक्ति को विनियमित करने हेतु विधेयक पेश किया है? तो हिमाचल प्रदेश जो है वो राज्य के कुलपतियों की नियुक्ति को विनियमित करने हेतु विधेयक पेश किया है। किस राज्य के किरीटेश्वर गांव को भारत के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का पुरस्कार मिला है? तो किरीटेश्वर गांव जो है वो कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है। प्रधानमंत्री मोदी ने किस देश के राष्ट्रपति को गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि बनने के लिए आमंत्रित किया है? तो अमेरिका के राष्ट्रपति को आमंत्रित किया है। एशियाई खेलों के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का ध्वजवाहक किसे बनाया गया है? तो एशियाई खेलों के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का ध्वजवाहक जो बनी है वो बनी है हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन। भारत और किस देश के बीच वार्षिक नौसेना समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास सिम्बैक्स शुरू हुआ है? तो सिम्बैक्स किसके किसके बीच होता है? भारत और सिंगापुर के बीच होता है। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री आत्मनिर्भर अभियान शुरू किया है? तो मुख्यमंत्री आत्मनिर्भर अभियान जो है वो आसाम राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। किस देश ने भारत में अपने राजनयिक मिशनों में राजनयिकों की संख्या कम करने की घोषणा किया है? तो यह किसने किया है? कन, आ, किस देश ने किया है? कनाडा ने किया है। अगस्त 2023 के ICC player of the month कौन बने हैं? तो अगस्त 2023 के ICC player of the month बनी है अर्लिन कैली महिला में, और पुरुष में बाबर आजम, जिनका संबंध कहाँ से है? पाकिस्तान से है। किसे प्रतिष्ठित नॉर्मन बोरलॉग फील्ड अवार्ड 2023 जो है वो प्रदान किया गया है? तो नॉर्मल जो नॉर्मन बोरलॉग फील्ड अवार्ड 2023 जो है वो किसको प्रदान किया गया है? वो प्रदान किया गया है स्वाति नायक को। तो इसका जो आंसर है वो क्या है? स्वाति नायक है। आगे है कि किसे प्रतिष्ठित एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो प्रतिष्ठित एकलव्य पुरस्कार जो है वो किसको दिया गया है? पलक शर्मा को दिया गया है।
फिर है कि 22 September को नदी उत्सव का चौथा संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो यह शुरू हुआ है दिल्ली में। कौन सा राज्य जो है वो ई कैबिनेट वाला देश का चौथा राज्य बन गया है? तो ई कैबिनेट वाला देश का चौथा राज्य जो है वो बन गया है त्रिपुरा। सिंधु जल विवाद पर भारत और पाकिस्तान के बीच बैठक कहाँ हुई है? तो सिंधु जल विवाद पर भारत और पाकिस्तान के बीच बैठक जो है वो वियना में हुआ है। किस देश ने अपने अत्याधुनिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित युद्धक टैंक बराक का अनावरण किया है? तो बना का बराक का अनावरण किस देश ने किया है? इजराइल ने किया है। कौन सा देश जो है वो आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के तीनों फॉर्मेट यानी कि टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट, ये तीनों फॉर्मेट में नंबर वन बन गया है? तो यह बन गया है भारत। बक्की वेंकटैया को किस राज्य के एस सी एस टी आयोग का नया अध्यक्ष चुना गया है? तो बक्की वेंकटैया को तेलंगाना राज्य के एस सी एस टी आयोग का नया अध्यक्ष जो है वो चुना गया है। किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जी जॉर्जियो नेपोल नेपोलिटानो का निधन हो गया है? तो यह किस देश के पूर्व राष्ट्रपति हैं? इटली के पूर्व राष्ट्रपति थे। भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव कहाँ शुरू किया गया है? तो भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव जो है वो गोवा में शुरू किया गया है। विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप में भारत के किस रेसलर को कांस्य पदक मिला है? तो भारत के किस रेसलर को मिला है? अंतिम पंघाल को मिला है। किस देश के जागोरी को यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में जोड़ा गया है? तो जागोरी कहाँ में स्थित है? ग्रीस में है, जिसको कि यूनेस्को विश्व धरोहर सूची में जोड़ा गया है। PM Kisan artificial intelligence chatbot किसने लॉन्च किया है? तो पीएम किसान जो यह चैटबॉट है यह कैलाश चौधरी के द्वारा लॉन्च किया गया है, जो कि कृषि और किसान कल्याण मंत्री हैं। बीसीसीआई ने डोमेस्टिक और इंटरनेशनल सीजन के लिए किसे ऑफिशियल पार्टनर चुना है? बीसीसीआई यानी कि board of control for cricket in India ने डोमेस्टिक और इंटरनेशनल सीजन के लिए ऑफिशियल पार्टनर जो है वो एसबीआई लाइफ को चुना है। रेलवे बोर्ड ने ट्रेन दुर्घटनाओं के मुआवजों की राशि को कितने गुना बढ़ा दिया है? तो रेलवे बोर्ड जो है वो ट्रेन दुर्घटना से जो मुआवजे की राशि प्रदान होती है उसको दस गुना बढ़ा दिया है। किस राज्य ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए मोबाइल वैन कार्यक्रम शुरू किया है? तो मोबाइल वैन कार्यक्रम जो है वो किसके द्वारा शुरू किया गया है? हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा जो है वो शुरू किया गया है। आगे है कि किस देश ने रेलवे के सिग्नलिंग सिस्टम को विकसित करने के लिए भारत के इरकॉन इंटरनेशनल के साथ समझौता किया है? तो श्रीलंका के रेलवे ने किया है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बीजी 2024 वेबसाइट और मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो बीजी 2024 वेबसाइट और मोबाइल ऐप जो है वो गुजरात सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। चार सौ इक्यावन करोड़ रुपए की लागत वाले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास कहाँ किया गया है? तो यह किया गया है वाराणसी में।
किस देश ने दुनिया की सबसे मुक्त अर्थव्यवस्था के रूप में हांगकांग को पीछे छोड़ा है? तो किस देश ने हांगकांग को पीछे छोड़ा है? सिंगापुर ने पीछे छोड़ा है। आगे है कि किसे खाद्य पशु का जीआई टैग मिला है? तो किसे खाद्य पशु का जीआई टैग मिला है? मिथुन को। किसे जम्मू कश्मीर में कचड़े के खिलाफ युद्ध के लिए राजदूत नियुक्त किया गया है? तो कचड़े के खिलाफ युद्ध के लिए राजदूत नियुक्त किया गया है कैप्टन बाना सिंह को। भारत ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो यह किया गया है नई दिल्ली में। किस राज्य में भारत पाक सीमा पर सांचू पोस्ट पर सीमा द्वार का उद्घाटन किया गया है? तो किस राज्य में है यह सांचू पोस्ट? राजस्थान राज्य में है। एक सूचना अनुसार भारत के बाहर दुनिया के सबसे बड़े हिंदू मंदिर का उद्घाटन कहाँ किया जाएगा? तो यह किया जाएगा अमेरिका में, अमेरिका के न्यू जर्सी में। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत ड्रोन शक्ति 2023 प्रदर्शनी का उद्घाटन कहाँ किया है? तो भारत ड्रोन शक्ति 2023 प्रदर्शनी का उद्घाटन जो है वो गाजियाबाद में किए हैं। किस राज्य में कर्मा पूजा त्यौहार मनाया गया है? तो कर्मा पूजा त्यौहार जो है वो झारखंड में मनाया गया। इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव कहाँ आयोजित किया गया है? तो इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव जो है वो इंदौर में आयोजित किया गया है। वनडे इतिहास में 3000 छक्के लगाने वाले दुनिया की पहली क्रिकेट टीम कौन सी बन गई है? तो वो बनी है भारतीय cricket team. Indian Grand Prix 2023 किसने जीता है? तो इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 जो है वो मार्को बेकिन बे मार्को बेजेंगी के द्वारा जीता गया है। ये मार्को बेजेंगी जो हैं वो एक इटालियन राइडर हैं, यह भी आपको ध्यान रखना है। किस थीम के साथ 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया गया? 27 सितंबर को मनाया जाता है विश्व पर्यटन दिवस और इस बार का जो थीम था वो था पर्यटन और हरित निवेश। किसके द्वारा लिखित पुस्तक नेशन कॉलिंग का विमोचन किया गया है? तो यह जो है वो सोनल गोयल के द्वारा लिखी गई है। भारत के किस राज्य में चौवनवा tiger reserve Birangana Durgavati tiger reserve मिला है? तो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश को है, मध्य प्रदेश का है, जिसको कि चौदहवा चौदहवा टाइगर रिजर्व का दर्जा जो है वो दिया गया है। देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन सेल बस की शुरुआत कहाँ की गई है? तो यह कहाँ किया गया है? यह किया गया है दिल्ली में। और यह जो है वो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी, उन्होंने हरी झंडी दिखाकर इसे रवाना किया है। किस देश ने 41 साल बाद घुड़सवारी में स्वर्ण पदक जीता है? तो यह जीता है भारत ने। 28 सितंबर 2023 को किस थीम के साथ विश्व रैबीज दिवस मनाया गया? विश्व रैबीज दिवस कब मनाया गया? 28 सितंबर को मनाया गया। और 2023 का जो थीम था वो था all for one, one health for all. Dada Saheb Phalke life time achievement award किसे दिया जाएगा? तो यह दिया जाएगा वहीदा रहमान को।
भारत के कितने प्रतिशत गांव को ओडीएफ प्लस घोषित किया गया है? ओडीएफ का मतलब होता है ओपन डिफेक्शन फ्री। यह भारत के 75% गांव को ओडीएफ प्लस घोषित जो है वो किया गया है। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड, आईसीआईसीआई का फुल फॉर्म होता है industrial credit and investment corporation of India. Lombard ने किसे एमडी एवं सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? तो उनका उनका नाम क्या है? उनका नाम है संजीव मंत्री। क्या नाम है उनका? संजीव मंत्री जो है वो उनका नाम है, जिसको कि आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। तो यह था हमारा आज का वीडियो। इसके जो एमसीक्यू आगे दिए हुए रहते हैं करंट अफेयर के एमसीक्यू 800 प्लस 800 प्लस ऑब्जेक्टिव करंट अफेयर, जिसमें होता क्या है कि हर महीने 100 नए एमसीक्यू जो है वो ऐड कर दिए जाते हैं और पीछे से 100 नए एमसी 100 पुराने एमसीक्यू जो है वो हटा दिए जाते हैं। तो वो भी एमसीक्यूज का वीडियो जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं, वो आपके आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी लाभान्वित साबित होगा। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल से नहीं जुड़े हैं या फिर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलता रहे। साथ ही साथ एक अनाउंसमेंट है कि बिहार दरोगा के लिए एक फ्री टेस्ट सीरीज का आयोजन डेली बेस पर करवाया जा रहा है। उस ग्रुप से जुड़ने के लिए आप लोग वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ जो है वो डेली फ्री टेस्ट सीरीज का आयोजन जो है वो करवाया जा रहा है। Thanks for watching.